तो चलिए आज हम बहुत ही Tasty dhokla बना के तैयार करते हैं। देखिए ये कितनी सॉफ्ट ढोकला बनी है। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। इसके लिए हमने एक कटोरी लिया है। इसमें हमें आधा गिलास पानी डाल लेना है। एक चम्मच इसमें हमें नींबू का जूस डाल लेना है। एक चम्मच इसमें रिफाइंड तेल डाल लें। आधा चम्मच से भी कम नमक। दो चम्मच इसमें चीनी डाल लें। दो कप इसमें हम बेसन को डाल लेते हैं। बेसन को हमने अच्छे से छान के लिया है। अब हल्के हल्के पानी डाल के हमें इसका बैटर तैयार करना है। इसे अच्छे से घोल ले ताकि चीनी, पानी और बेसन अच्छे से घुल जाए। इसमें लम्स ना रहे, इस बात का ध्यान रखें। देखिए हमारा बैटर बिल्कुल ऐसा होना चाहिए। अब इसमें हम आधा चम्मच मीठा सोडा, जिसे खाने वाला सोडा बोलते हैं, उसे डाल लेते हैं। यहाँ पे हमने एक केक टिन को लिया है। इसके बदले आप कोई भी बर्तन को ले सकते हैं। इसमें हम अपनी बैटर को डाल देते हैं। यदि आज की वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे चैनल Ramrati ki rasoi को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब करने की कोई पैसा नहीं लगते, बिल्कुल फ्री होता है, तो आप भी बेफिक्र होकर हमें ज़रूर सब्सक्राइब करें। गैस पे हमने डेढ़ गिलास पानी गर्म कर लिया है। अब इसमें हम अपनी केक टिन को डाल लेते हैं और इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए स्टीम कर लेते हैं। 15 से 20 मिनट का समय हो चुका है, तो चलिए हम अपने ढोकला को चेक कर लेते हैं। देखिए कितना फूली फूली सी नज़र आ रही है। एक चाकू की मदद से इसे चेक कर लें। देखिए चाकू दोनों साइड से हमारे क्लीन निकला है। तो चलिए इसे हम कढ़ाई से निकाल लेते हैं और इसे ठंडा होने के लिए पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं। पाँच मिनट के बाद इसे हम एक प्लेट में पलट लेते हैं। देखिए दोनों साइड से ढोकला हमारे कितना सॉफ्ट बना है। केक टिन भी बिल्कुल क्लीन निकली है। तो चलिए इसे हम चाकू की मदद से काट लेते हैं। आप जिस शेप में काटना चाहे उस शेप में आप काट लें। ये ढोकला बड़ों के साथ बच्चों को भी खूब पसंद आएगी। हमने इसे काट के तैयार कर लिया है। तो चलिए अब हम ढोकला के लिए तड़के की तैयारी कर लेते हैं। गैस पे हमने कढ़ाई चढ़ा ली है। इसमें हम दो चम्मच तेल डाल लेंगे। आधा चम्मच इसमें हम राई डाल लेंगे। यहाँ पे हमने तीन हरी मिर्च और करी पत्ता को लिया है, उसे डाल लेते हैं। दो मिनट के बाद इसमें हम आधा गिलास पानी डाल लेंगे। तीन चम्मच इसमें हम चीनी डाल लेते हैं और आधा चम्मच से भी कम इसमें हम नमक डाल लेंगे। इसे हमें पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से बॉयल कर लेना है।
छः मिनट के बाद आप गैस को बंद कर लें और इसमें हम आधा चम्मच नींबू का रस और डाल लेते हैं। अब इसे हम ढोकले के ऊपर डाल लेते हैं। ऊपर से हरी धनिया से इसे गार्निश कर लें। देखिए हमारी ढोकला देखने में ही इतनी अच्छी लग रही है तो खाने में कितनी अच्छी लगेगी। तो चलिए इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो इस recipe को एक बार आप ज़रूर try करें और यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती हो तो हमारे चैनल Ramrati ki rasoi को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और इस recipe को एक बार तो आप ज़रूर ही try करें।